इजराइल और हिजबुल्लाह के बीच युद्ध विराम से जुड़ी सहमति बन गई है। भारतीय समय के मुताबिक बुधवार की सुबह साढ़े सात बजे ये प्रभावी हो चुका है। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने व्हाइट हाउस छोड़ने से पहले ये डील कराई है, जो मिडिल ईस्ट में शांति की बड़ी पहल है। सीज फायर से पहले ईरानी विदेशी मंत्री अब्बास अराघची ने एक ईरानी अधिकारी के साथ फोन पर बातचीत में कहा था कि ईरान लेबनान में हिजबुल्लाह का समर्थन करता है। उन्होंने जोर देकर कहा कि ईरान लेबनान की सरकार और उसके लोगों के साथ है। तो वहीं ईरान ने पिछले सप्ताह एक मेडिकल मिशन भी लेबनान में भेजा था, लेकिन इसके साथ ही ईरान हिजबुल्लाह तक हथियार पहुंचाने में भी लगा है। ईरान के सरकारी मीडिया आईआरएनए ने मंगलवार को बताया कि पश्चिम एशियाई क्षेत्र में विदेश मामलों के मंत्री के विशेष प्रतिनिधि मोहम्मद रजा रऊफ शिबानी के साथ एक फोन कॉल में बातचीत करते हुए अराघची ने प्रतिरोध की प्रशंसा की। आपको बता दें कि युद्ध विराम ईरान समेत पूरे मिडिल ईस्ट के लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि ईरान ने हिजबुल्लाह को गाजा युद्ध में उतरने को मजबूर कर दिया, वो भी तब जब हिजबुल्लाह को 7 अक्टूबर के हमले की जानकारी नहीं थी। हिजबुल्लाह को ऐसे समय पर युद्ध करना पड़ा जब उसने इसका समय नहीं चुना था। आपको बता दें कि ईरान के समर्थन से हिजबुल्लाह उत्तरी इजराइल पर हमला कर रहा था, लेकिन स्थिति तब बदली जब सितंबर के मध्य में इजराइल ने अपने नागरिकों को उत्तरी गाजा में वापस भेजने का फैसला किया। इसके बाद इजराइल ने हिजबुल्लाह के खिलाफ ग्राउंड ऑपरेशन भी शुरू किया। इजराइल के हमले के बाद हिजबुल्लाह को कई बड़े झटके भी लगे। उसका चीफ हसन नसरल्लाह और टॉप लीडरशिप लगभग पूरी तरह खत्म हो चुका है। ऐसे में उसके लिए युद्ध विराम करना मजबूरी बन गया है। एक्सपर्ट्स की माने तो ईरान युद्ध विराम के दौरान मिले इस समय का इस्तेमाल हिजबुल्लाह की सैन्य क्षमताओं को बढ़ाने के लिए कर सकता है। ईरान हिजबुल्लाह को नए हथियारों की सप्लाई के साथ साथ उसकी लीडरशिप को वापस बनाने में भी जुट सकता है। तो वहीं आपको बता दें कि हिजबुल्लाह के अलावा ईरान इजराइल और उसके सहयोगियों पर क्षेत्र में दबाव बनाने के लिए इराक, सीरिया और यमन में अपने प्रॉक्सी नेटवर्क को एक्टिव कर सकता है। इसके अलावा सीज फायर के बाद ईरान अपने परमाणु कार्यक्रम में तेजी लाने पर ध्यान केंद्रित भी कर सकता है। आपको बता दें कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन को व्हाइट हाउस छोड़ने से पहले बड़ी कामयाबी मिली है। बता दें कि वो इजराइल और हिजबुल्लाह के बीच सीज फायर से जुड़ी डील कराने में कामयाब रहे हैं। इजराइल की सुरक्षा कैबिनेट ने मंगलवार देर रात युद्ध विराम को मंजूरी दी है। 7 अक्टूबर को इजराइल हमास का युद्ध शुरू होने के बाद से उत्तरी सीमा पर हिजबुल्लाह ने हमला करना शुरू किया था और इस डील के बाद इजराइल और हिजबुल्लाह के बीच लगभग 14 महीनों से चल रही लड़ाई आखिरकार खत्म हो जाएगी। तो वहीं राष्ट्रीय सुरक्षा कैबिनेट ने इसे 10-1 के मतदान से मंजूरी दी है। इसके कुछ ही मिनटों बाद अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने घोषणा भी की कि युद्ध विराम इजराइल और लेबनान के समय के अनुसार सुबह चार बजे लागू हो जाएगा, तो वहीं भारतीय समय के अनुसार साढ़े सात बजे सीज फायर लागू हो जाएगा।
समझौते से जुड़ी डील अभी तक सार्वजनिक नहीं की गई है और कथित तौर पर यह 60 दिन तक का समय देता है, जिस दौरान इजराइल अपनी सेना को दक्षिणी लेबनान से वापस बुलाएगा। तो वहीं आपको बता दें कि लेबनानी सेना लितानी नदी के दक्षिण में लगभग 5000 सैनिक तैनात करेगी और कथित तौर पर ceasefire deal के मुताबिक हिजबुल्लाह दक्षिणी लेबनान छोड़ देगा और इसके सैन्य बुनियादी ढांचे को भी नष्ट कर दिया जाएगा। तो वहीं अमेरिका कथित तौर पर हिजबुल्लाह की ओर से युद्ध विराम का उल्लंघन करने पर जवाब देने से जुड़े अधिकार भी इजराइल को दे रहा है। तो वहीं इजरायली प्रधानमंत्री कार्यालय का कहना है कि इजराइल इस प्रक्रिया में अमेरिका के सहयोग की सराहना करता है और अपनी सुरक्षा के लिए किसी भी खतरे के खिलाफ कार्रवाई करने का अधिकार भी सुरक्षित रखता है। Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।